हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel focus SSC railway YouTube channel पर। दोस्तों सीरीज को स्टार्ट करने के पहले, ये प्रश्न को हल करने से पहले एक बात बोलना चाहता हूँ। दोस्तों आप लोग अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए, क्योंकि देखिए रेलवे ने साफ बोल दिया है कि आप लोगों के जस्ट आपका जून चल रहा है, जुलाई से एग्जाम डेट चालू हो जाएगी, एग्जाम होना चालू हो जाएगा। तो आप लोग अपनी पढ़ाई को भी कंटिन्यू रखिए और मैं अच्छे अच्छे प्रश्नों की प्रैक्टिस करा रहा हूँ। आप एग्जाम डेट किसी भी के कर रहे हैं, चाहे रेलवे, ग्रुप डी, NTPC या अदर भी किसी भी चीज़ की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखिए रेगुलर। इसलिए मैं आप लोगों के लिए प्रैक्टिस सेट की क्लास लेके आ रहा हूँ। चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आपके और बहुत ही यूनिक प्रश्न हैं, ये आपके एग्जाम में कम से कम बहुत ही बार पूछे गए प्रश्न हैं। देखिए पाँच परसेंट कमीशन काटने के बाद एक टेलीविज़न के सेट का मूल्य नौ हज़ार पाँच सौ पंचानवे रुपये है, इसका अंकित मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए अंकित मूल्य जो होता है हमेशा आपका क्रय मूल्य विक्रय मूल्य से ज़्यादा होता है। तो प्रश्न को समझिएगा, मैं कभी भी फार्मूला आप लोगों को नहीं रटाता हूँ, बहुत ही अच्छे अच्छे तरीके से समझाता हूँ। जैसे यहाँ बोला गया पाँच परसेंट कमीशन, कमीशन मतलब इससे हानि होता है आपका, हमेशा जब भी परसेंट लगा रहा है सौ पे बात होती है, तो सौ रुपये में पहले था तो इसे पाँच परसेंट कमीशन हो गया, कितना हो गया पंचानवे हो गया। अब पंचानवे हो गया, अब यहाँ हम लिखेंगे नौ हज़ार पाँच सौ पंचानवे, ठीक है, पंचानवे लिख गुणे। अब यहाँ डिस्कस करने में ये गलती हो जाती है कि सौ को ऊपर रखें या पंचानवे को, तो एक बात याद रखिए, अंकित मूल्य हमेशा, अंकित मूल्य हमेशा ज़्यादा ही आता है, हमेशा ज़्यादा लाना। जब भी अंकित मूल्य पूछा जाएगा तो बड़ी वैल्यू ऊपर रखेंगे और बड़ी वैल्यू जब ऊपर रखते हैं तभी ज़्यादा मान आता है, तो सौ को हम क्या करेंगे ऊपर रख देंगे, पंचानवे को नीचे रखेंगे, ठीक है। इसको काटेंगे तो एक बार जाएगा, फिर जीरो, फिर एक बार जाएगा, तो कितना हो जाएगा दस हज़ार सौ, तो मतलब कितना हजार आ गया आपका दस हज़ार सौ। ऐसा कोई ऑप्शन दिख रहा था, आपका ऑप्शन नंबर भी सही है। देखिए प्रश्न को समझिएगा, बहुत ही यूनिक प्रश्न है, इस टाइप के प्रश्न बहुत पूछे जाते हैं। एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए, कभी भी प्रश्न में अंकित मूल्य पूछता है आपका, कभी भी अंकित मूल्य पूछा जाता है तो एक बात याद रखिए, अंकित मूल्य हमेशा आपका जो भी रहता है, प्रिंट रेस अंकित मूल्य हमेशा आपका, चाहे क्रय मूल्य हो गया चाहे आपका विक्रय मूल्य हो गया, इससे हमेशा ये ज़्यादा ही होता है और ज़्यादा लाने के लिए ज़्यादा मान ऊपर रखते हैं। उम्मीद करता हूँ ये प्रश्न आप लोग बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे। देखिए सेकंड क्वेश्चन है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत ही अच्छे लेवल का प्रश्न है। इस टाइप के प्रश्नों में बच्चे एक्स वाई मानते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं। देखिए एक्स वाई मानने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही सिंपल तरीका, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाऊंगा, बस आप प्रश्नों को ध्यान से समझिए। आप मैथ में कितने भी वीक हैं, लेकिन आप हमारा पहला वीडियो देखेंगे, चाहे आप बीच से देखेंगे तो आपको समझ में आने लगेगा। देखिए नेहा ने तीस परसेंट छूट पर तेरह सौ रुपये में एक वस्तु खरीदी और इसे तीस परसेंट लाभ पर बेच दिया, उसने कितना कमाया? प्रश्न को समझिएगा, उसने कितना कमाया ये बोला गया। आप लोगों को प्रश्न को समझना है, ठीक है। आप यहाँ पे एक छूट दी गई है, दूसरी आपका लाभ दिया गया है, तो दोनों को निकालेंगे। देखिए पहले छूट वाले का करेंगे तो सौ में जब हमारा छूट होता है तीस परसेंट की, तो कितना हो जाता है सत्तर, ठीक, ये सत्तर हो गया आपका।
और दोबारा आप लोगों को क्या बोला गया है, एक वस्तु खरीदें इसे 30% लाभ पर बेच दिया जाता है, ठीक है। नेहा ने पहले 30% छूट पर एक वस्तु इतने में खरीदा, उसके बाद आपका बोल क्या रहा है, इसमें एक वस्तु को खरीदा इसे 30% लाभ पर बेच दिया। अब देखिए 100 में 30% लाभ पर बेच दिया 130 पे। अब आप लोग कंफ्यूजन हो गए, यहाँ 30% छूट दिया गया, यहाँ 30% लाभ दिया गया है। तो हमें प्रश्न को समझना है कि गलती हम कहाँ पे करेंगे, ठीक है। हमके ये छूट के बाद ये मूल्य आया है, ठीक है, छूट के बाद ये मूल्य आया तेरह सौ रुपये। तो हम क्या करेंगे, पहले लिखेंगे 1300, ठीक है, गुणे, अब आपको यहाँ क्या लिखना है, हमको देखिए 130 को ऊपर रखेंगे, 100 को नीचे रखेंगे। आप बोलेंगे 70 क्यों नहीं रखे, क्योंकि यहाँ पे बोला गया नेहा ने 30% छूट पर तेरह सौ रुपये में एक वस्तु खरीदी, ठीक है, छूट के बाद का मूल्य है। अगर देखिए छूट हमेशा जहाँ पे यूज किया जाता है वहाँ अंकित मूल्य होता है। आप क्या करेंगे, आप जीरो से जीरो काट देंगे, तेरह गुणे तेरह कितना होता है आपका एक सौ उनहत्तर, मतलब आपका कितना हो जाएगा एक हज़ार छः सौ नब्बे। ये क्या आपका आंसर है? देखिए ये आपका आंसर नहीं है, एक हज़ार छः सौ नब्बे आपका आंसर नहीं है। तो आपका देखिए उसने कितना कमाया ये बोला गया है, ठीक है, उसने कितना कमाया, ये आया आपका कितना एक हज़ार छः सौ नब्बे, और आपका कितना दिया था तेरह सौ। अब इसको माइनस कर दीजिए, अब इसको माइनस करेंगे जीरो नौ हो जाएगा तीन सौ नब्बे। आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। प्रश्न को फिर से समझिएगा, गलती कहाँ करेंगे, हमें इस तीस परसेंट छूट से कोई मतलब नहीं, यहाँ तीस परसेंट लाभ पर तो कितना हो जाएगा सौ में जब हम तीस परसेंट का लाभ करेंगे तो एक सौ तीस हो गया, सिंपल सा किए, ठीक है। छूट को क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि अंकित मूल्य में ही छूट का यूज होता है, यहाँ छूट के बाद का ये मूल्य है, ठीक है, छूट के बाद का मूल्य है, इसलिए इसका कोई मतलब नहीं है। आप यहाँ तेरह सौ लिखिए, गुणे किए, अब आपको क्या लिखना है, एक सौ तीस ऊपर रखना है और सौ नीचे रखना है, इनको काट दिए पूरा तो ये आ गया आपका एक एक हज़ार छः सौ नब्बे। तो ये आपका आंसर नहीं कि उसने कितना कमाया, कितना कमाया, ठीक है, पहले तो तेरह सौ रुपये था, आप कितना कमाया एक हज़ार छः सौ नब्बे, तो इसमें से जब माइनस करेंगे तो पता चल जाएगा उसने कितने रुपए टोटल कमाए। जीरो आपका यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे नौ हो जाएगा, छः में से तीन जाएगा तीन, तीन सौ नब्बे रुपया, मतलब आपका कौन सा ऑप्शन है, आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए प्रश्नों को समझिएगा, कभी-कभी क्या गलती हो जाती है कि हम यहाँ पर छूट को भी ले लेते, यहाँ पे इसका कोई मतलब नहीं है, ये छूट के बाद आना है। देखिए छूट पर तेरह सौ रुपये में एक वस्तु खरीदी। उम्मीद करता हूँ आप एक छोटी-छोटी गलतियों को भी समझ रहे होंगे, क्योंकि आप लोग हमारे साथ जुड़े रहेंगे तो मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छे तरीके से बता दूंगा आप लोग कहाँ पे गलती करते हैं, किन प्रश्नों में आपको कैसे हल करना था। जैसे ये प्रश्न है, इस प्रश्न को बहुत टाइप से प्रश्न किया जा सकता है। कोई तो इसको सिर्फ मात्र एक सेकंड भी नहीं लगाएगा, वो इसका आंसर दे देगा, और कुछ लोग इसको आंसर नहीं दे पाएंगे सेकंडों में। दोस्तों इस प्रश्न को हल करने से पहले बताना चाहता हूँ, मैंने बहुत सारे क्लासेस लिया हुआ है, एडवांस मैथ का भी, रेलवे के प्रीवियस पेपर के भी, जो वीक हैं वो पूरा क्लास देखिएगा और आप लोग इस क्लास को शेयर करिएगा। रेगुलर बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास लेके आता हूँ, और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब इस प्रश्न को आप देखिए कैसे सेकंडों में आंसर, आप इसको चाहें तो बोला गया अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। यहाँ निश्चित राशि जिन लोगों ने प्रश्न को पढ़ा होगा वो तुरंत इसका आंसर दिए दे देंगे कि अनुपात पूछा गया है, तो आपका कितना हो जाएगा, ये आठ है, चार एकम चार, चार दूनी आठ, वन रेशियो टू। आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। देखिए लेकिन बहुत सारे लोगों से नहीं बना होगा, आप समझिए कहाँ पे, एक ही निश्चित दर पर किसी विशेष राशि के लिए, ठीक है, चार वर्ष और आठ वर्ष के साधारण ब्याज का अनुपात है। देखिए बहुत सिंपल सा प्रश्न है आपका, यहाँ निश्चित राशि बोला गया, दर बोला गया है, तो हमें क्या मतलब है, वर्ष दिया गया है, तो जाहिर सी बात है जब साधारण ब्याज का अनुपात पूछा गया तो सब कट ही आएगा। देखिए जैसे आपका एस वन हो गया, क्या होता है पी आर, ठीक है, टी चार वर्ष दिया गया है और बेटे में सौ दिया गया है, ठीक है। एस टू को ऐसे करेंगे, कितना दिया गया पी आर आपका यहाँ आठ वर्ष बेटे में सौ। अब जब हम S one upon S two को भाग करेंगे, मतलब अनुपात निकालेंगे, तो हमारा ये पी आर सौ ये सब कट ही आएगा, तो बचेगा क्या हमारा चार बेटा आठ बचेगा, तो इसको काटेंगे चार एकम चार, चार दूनी आठ, वन रेशियो टू, ऐसा कोई ऑप्शन है, आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। अब इसी टाइप का आप चाहते तो ये सब लिखते, अगर आपको ये पता है जब बोला गया निश्चित दर पर किसी विशेष राशि के लिए, तो दोनों चीज़ें समान है, इसकी दर भी समान है, राशि भी समान है, तो सारी चीज़ें कट ही आएगी, S one upon S two हो जाएगा, बराबर में आपका चार बेटा आठ आ जाएगा, तो इसको हल करेंगे तो चार से चार कट जाएगा, चार कम चार, चार दूनी आठ, एक बटा दो आ जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। देखिए हमें क्या मतलब रहता है कि प्रश्नों को कितने कम समय में करते, ये नहीं कि हमें एग्जाम में बेसिक करना है, कोई बोर्ड का एग्जाम दे रहे हैं, ये समझना है कि कितने कम समय में कितने अच्छे लेवल में हम प्रश्नों को कर सकते हैं। तो ये छोटी छोटी बातें आप लोग समझिएगा। और जो आप लोगों ने क्वेश्चन नंबर थर्ड देखा होगा, जिन लोगों ने समझा होगा अच्छे से उनको समझ में आ गया होगा कि कैसे करना था, वो अगर समझ गए थे जो क्वेश्चन नंबर थर्ड था अभी कराया वो समझ गए अगर, तो ये क्वेश्चन नंबर फोर को उनके लिए मात्र सेकंड भी नहीं लगे, मात्र वन सेकंड भी नहीं लगेगा, वो आंसर दे देंगे। समझ गए होंगे, कुछ स्टूडेंट होंगे पूरी अच्छी तरह से समझ गए होंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ कि क्वेश्चन नंबर थर्ड को कैसे हल कराया। अब पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। दो अलग अलग योजनाओं में क्रमशः छः वर्ष और दस वर्ष के लिए समान दर पर निवेश की गई समान राशि से प्राप्त साधारण ब्याज का अनुपात ज्ञात कीजिए। देखिए प्रश्न की लैंग्वेज अलग हो सकती है, लेकिन अगर आप कंसेप्ट समझे हैं तो आप प्रश्नों को मात्र सेकंडों में हल करेंगे। यही आपका मायने रखता है, प्रश्न की लैंग्वेज जो समझ लेता है वही प्रश्नों को आसानी से हल कर लेता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में कुछ दूसरा बोला गया था, लेकिन निकालना सेम चीज़ था, उसमें भी साधारण ब्याज, इसमें भी साधारण ब्याज। अब देखिए इसका क्या हो जाएगा, छः वर्ष और आपका दस वर्ष बोला गया है, तो इसको चाहे देखिए छः वर्ष बोला गया है और आपका दस वर्ष, इसको काट देंगे तो कितना हो जाएगा आपका, इसको काटिए दो से दो तीन छः, दो पंचे दस, थ्री रेशियो फाइव, आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए जिनको नहीं समझ में आ रहा है फिर से बता दे रहा हूँ। देखिए जो आपका एस वन होता है, ठीक है, S one upon S two अनुपात तभी तो निकलता है, इसको जब भाग करेंगे तो क्या होता है पी आर टी कितना दिया गया छः वर्ष और बेटे में क्या हो गया सौ। फिर इसको पूरे को भाग करेंगे, पी आर टी कितना है दस वर्ष और बेटे में सौ, ठीक है। तो ये आपका सारी चीज़ें तो कट ही जाएंगी, तो सौ कट जाएगा, पी आर कट जाएगा, तो आपका जो एस वन अपान में एस टू बचेगा वो केवल छः और बेटा में दस बचेगा, ठीक है। तो इसको काटेंगे दो तीन छः और दो पंचे दस, थ्री रेशियो फाइव, आपका ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए प्रश्नों को हमें बेसिक से नहीं करना है, कोई लिखित की लिखित का एग्जाम नहीं हो रहा दोस्तों, हम बोर्ड के एग्जाम में बैठे हैं, हमें ये देखना है कितने कम समय में कितने अच्छे तरीके से एकदम सही तरीके से हम प्रश्नों को हल कर लेते हैं। तो वही चीज़ें इसमें बता रहा हूँ। यहाँ पे देखें दो अलग अलग योजनाएं हैं, ठीक है, छः वर्ष और दस वर्ष के लिए, लेकिन समान दर है, ठीक है, सामान्य राशि है, तो आपका जब समान दर समान राशि रहेगा तो सारी चीज़ें तो कटी जाएंगी, राशि और दर कटी जाएगी, तो हमारा बचेगा वर्ष। तो वर्ष को दोनों से हम जब इसको डिवाइड करेंगे तो इसको काट दो तीन छः, दो पंचे दस, थ्री रेशियो फाइव। देखिए बटे का मतलब रेशियो होता है, आप चाहें तो तीन बटा फाइव लिख सकते हैं, ठीक है, तीन बटा पाँच लिख सकते हैं, और चाहें तो आप तीन रेशियो आपका क्या लिख सकते हैं, फाइव भी लिख सकते हैं। आप जैसे भी लिखना चाहें, बटे का मतलब रेशियो होता है। उम्मीद करता हूँ जितने भी प्रश्न कराता हूँ आप अच्छे से समझते होंगे। आप कितना भी मैथ में वीक वीक होंगे, कितना भी कमज़ोर होंगे, लेकिन आप हमारी क्लास रेगुलर करते रहेंगे तो आपकी मैथ बहुत ही अच्छे से इंप्रूव हो जाएगी और आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं अच्छे से प्रश्नों को करके आएंगे। जो जिस लेवल का प्रश्न करा रहा हूँ इस लेवल के प्रश्नों को अगर आप प्रैक्टिस करते हैं। दोस्तों आज का सेशन कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बस दोस्तों आप जितने लोग भी देखते हैं, बहुत कम लोग शेयर करते हैं, जितने भी एक दो लोग शेयर करते हैं, जितने भी लोग हैं आप प्लीज़ सभी लोग एक बार शेयर कर दिया करिए अपने दोस्तों के साथ। व्हाट्सअप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, फेसबुक हो गया, क्योंकि मैं नए नए कंसेप्ट ला रहा हूँ, आप लोगों से भी मुझे भी मोटिवेशन मिलता है। जैसे मैं आपको कुछ कोई चीज़ें बताता हूँ तो आप लोगों के लिए एक लाइक एक कमेंट मेरे लिए बहुत आप लोगों के लिए मोटिवेट करता है। उम्मीद करता हूँ आज की क्लास दोस्तों आप लोग बहुत अच्छी लगी, बहुत कुछ यहाँ से सीख के गए होंगे। दोस्तों फिर मिलेंगे इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों आप लोगों का धन्यवाद। जय हिंद।